लालसा बढ़ जाए। लालसा ही उत्पन्न होना बड़ा मुश्किल है महाराज। भगवान का दर्शन दुर्लभ नहीं है, भगवान को प्राप्त करने की लालसा उत्पन्न होना ही दुर्लभ है। और ये लालसा भी भगवान की ही कृपा से उत्पन्न होती। इसीलिए भागवत में वेदव्यास जी कहते हैं कि रास मंडल में रासलीला चल रही थी, तब तक भगवान अंतर्धान हो गए। अब गोपियां व्याकुल हो गईं, भगवान के लिए रोने लगे। बहुत ढूंढा, भगवान नहीं मिले। तब गोपियां अधीर होकर के जोर जोर से रोने लगी और गाने लगी। तो सुखदेव जी कहते हैं, रुरुदुः सुस्वरम राजन कृष्ण दर्शन लालसा। कृष्ण दर्शन की लालसा से गोपियों ने जब रुदन किया तो परिणाम क्या हुआ? बोले उनकी लालसा का परिणाम ये हुआ कि ठाकुर जी प्रकट हो गए। वो लालसा उत्पन्न हो जाए तो लाल जी आने को तैयार बैठे, लेकिन लाल जी के लिए लालसा तो लालसा ही नहीं होती महाराज। इसी को बिंदु जी ने अपने शब्दों में कहा कि भगवान को पाना कठिन नहीं है, भगवान को पाने की सच्ची चाह होना कठिन है। उल्फत नशे का जिस दिन सच्चा सुरूर होगा, परमात्मा उसी दिन जाहिर जरूर होगा। उल्फत नशे का जिस दिन सच्चा सुरूर होगा, परमात्मा उसी दिन जाहिर जरूर होगा। हर शय में उसकी सूरत उस दिन झलक पड़ेगी जिस दिन दुई का पर्दा इस दिल से दूर होगा। बिंदु जी कहते हैं कि लग जाएगी जो उसके कदमों की एक ठोकर, पापों का सख्त पुतला पल भर में चूर होगा। गर अश्रु बिंदु यूं ही बहते रहे बिला शक, तो बंदे के सामने हाजिर हुजूर होगा। उल्फत नशे का जिस दिन सच्चा सुरूर होगा। भगवान को प्राप्त करने की सच्ची चाह जिस दिन उत्पन्न हो जाए, भगवान का मिलना दुर्लभ नहीं। इसी संसार में भगवान मिले, सूर को मिले, रहीम को मिले, रसखान को मिले, मीरा को मिले, कबीर को मिले, तुलसी को मिले, कितना गिनाऊं, भरे पड़े। इसी दुनिया में मिले, आज भी मिलते हैं और मिलेंगे। लेकिन कब? बोले वैसी लालसा उत्पन्न हो। लालसा ही नहीं हो। हम सुन लेते हैं, समझ लेते हैं, फिर उसी दुनिया में रचे पचे रहते हैं, चलते रहते हैं, चलो ठीक है।
वो व्यग्रता, वो त्वरा, वो उत्कंठा जब तक नहीं आती तब तक भगवान का दर्शन संभव नहीं होता। नारद जी को उत्कंठा उत्पन्न हो गई और उसी समय आकाशवाणी हुई। भगवान ने यह भी कह दिया आकाशवाणी में कि इस शरीर से तुम्हें अब मेरा दर्शन नहीं होगा। अब नारद जी ने सोचा जब इस शरीर से दर्शन ही नहीं होगा भगवान का, भगवान ने कह दिया तो अब तो इस शरीर को ही छोड़ देने में बुद्धिमानी, अब इसको छोड़ें दूसरा शरीर मिले। और नारद जी सोच रहे थे तब तक उसी समय आकाश में बिजली चमकी, विद्युत्पात हुआ और उसी समय मृत्यु हो गई। पांच साल की अवस्था। नारद जी कहते हैं मरने के बाद मेरा वो शरीर जब छूटा तो मेरा पुनर्जन्म हुआ। और पुनर्जन्म किस रूप में हुआ? बोले मैं ब्रह्मा जी का पुत्र बनकर के प्रकट हुआ, देवर्षि नारद के रूप। कहां दासी पुत्र? हमारे यहां तो महाराज उत्कर्ष होता है, अपकर्ष नहीं होता। दुनिया के अन्य मतों में तो अपकर्ष होता है। बोले एक बार के तब तक उस कब्र तब तक उसी कब्र में पड़े रहो, तुम्हारा कोई उत्कर्ष नहीं होगा। और जो कुछ होगा वो अरबों खरबों बाद, वर्षों बाद जब कयामत आएगी तब वो अल्लाह ताला सातवें आसमान के फलक पर जाहिर होगा अपनी दाढ़ी फटकारते हुए, तब वो तुम्हारे कर्मों का फैसला करेगा, जन्नत और दोजख जो भी देना होगा, जहन्नुम में भेजना होगा वो करेगा। लेकिन हमारे यहां तो प्रतिक्षण उत्कर्ष होता है। आज आप पतित हो और आपको सत्संग मिल जाए, ज्ञान हो जाए, कल से सारे कर्मों का त्याग करके भगवान के भजन में लग जाओ, आपका उत्कर्ष होने लग जाए। हमारे यहां तो उत्कर्ष होता है। गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, बिगड़ी जन्म अनेक की सुधरे अबही आज। हाँ, अनेक जन्मों की बिगड़ी आज और अभी सुधरेगी, इतना बड़ा उत्कर्ष हो जाएगा। बिगड़ी जन्म अनेक की सुधरे अबही आज, क्या करना होगा? बोले हो ही राम को राम जप तुलसी तज कुसमाज। कुसंग को छोड़ दो, ठाकुर की शरण में आ जाओ, आज से ही तुम्हारा उत्कर्ष होगा। और तुम अपने कर्म के द्वारा, अपने साधना के द्वारा जितना उत्कर्ष चाहते हो सब कुछ प्राप्त हो सकता है। तुम देवता भी बन सकते हो, ब्रह्मा भी बन सकते हो, और इन सब से ऊंचा पद जो भगवान का पादारविंद है उसे भी प्राप्त कर सकते हो। और अगर ये समझ में ना आवे तो दुनिया की सबसे जो गई गुजरी स्थिति है उसको भी तुम अपने कर्म से प्राप्त कर सकते हो। हमारे यहां तो सारे ऑप्शन है। ये सनातन धर्म है।
बंधुओं, नारद जी कहते हैं फिर तो मैं भगवान का पुत्र, ब्रह्मा का पुत्र बनकर के प्रकट हुआ और ब्रह्मा जी ने, मेरे पिताजी ने ही मुझे सब ज्ञान विज्ञान प्रदान कर दिया और मैं निरंतर भगवान का गुणगान करते हुए विचरण करता रहता हूं। इस प्रकार नारद जी ने भगवान की कृपा की महिमा बताई और नारद जी ने कहा, व्यास जी आप भी भगवान का गुणगान करो। और संक्षेप में नारद जी ने वेद व्यास जी को भागवत तत्व का उपदेश कर दिया और नारद जी चले गए। फिर वेद व्यास जी ने भगवान का ध्यान किया और फिर भगवान की सारी लीलाएं व्यास जी के मस्तिष्क में आ गईं और व्यास जी महाराज ने अठारह हजार श्लोकों में इस दिव्य ग्रंथ को, भागवत महापुराण को लिपिबद्ध किया। अब व्यास जी सोचने लगे, ये किसको पढ़ावें, इस ग्रंथ का प्रचार कौन करे। लेखक ग्रंथ लिख दे लेकिन प्रकाशक अगर उसका वितरण न करे तो वो ग्रंथ केवल कपड़े में बंधा रखा रह जाता है, किसी के उपयोग में नहीं। व्यास जी ने सोचा इसका प्रकाशन कौन करेगा, इसको प्रकाश में कौन लाएगा, इसका अधिकारी कौन होगा। तब व्यास जी ने विचार किया, ये तो परमहंसों की संहिता है और परमहंसों के लिए ही तो बनाया था व्यास जी ने भागवत। तब व्यास जी को ध्यान आया अपने पुत्र का। व्यास जी के पुत्र शुकदेव जी महाराज, शुक है उनका नाम, शुक है। और शुकदेव जी भाव की दृष्टि से हम लोग ये अनुभव करते हैं, शुक माने तोता, और तोते के जैसे रहे होंगे इसलिए शुकदेव। आजकल उसी की अनुकृति लोग करते हैं, भागवत कथा हो तो एक ठो तोता ला के रख देते और पिंजड़े में बंद तोता बेचारा टाए टाए करता रहता। ये सब हर चीज के पीछे जो कारण है उसे विचार करना चाहिए। तोता रखने से पुण्य नहीं होगा, उसको तो पिंजड़ा में बंद करके तुम ऐसे ही पाप कर रहे हो। किसी पक्षी को जो स्वतंत्र विचरण करता है उसे बंधन में डालना, ये आपने पाप किया। हमारे यहां वन्य पशुओं का और वन्य पक्षियों का पालन अपराध माना गया। जो पाल्य पशु हैं उन्हीं का पालन किया जाता है, जैसे गाय, भैंस, बकरी, घोड़ा। जो पाल्य पशु हैं जिनका पालन करना शास्त्र अनुमति देता है, उन्हीं को बंधन में रख करके पालना धर्म है। उसके अतिरिक्त किसी जीव को बंधन में डाल करके अपने सुख के लिए, अपनी प्रसन्नता के लिए, अपनी खुशी के लिए बंधन में डालना ये पाप है, पाप है महाराज।
मैंने तो अपने बचपन में कई बार ऐसा अवसर मिला, अभी भी कभी अवसर मिल जाता है तो उसका मैं लाभ उठाता हूं। कभी यात्रा करते समय रास्ते में देखता हूं वो पक्षी बेचने वाले सब तोतों को पिंजड़े में बंद कर करके रखे रहते, दस बीस पिंजड़े। तो जा करके उसको जो पैसा देना है उसे दे करके एक एक तोते को खोल करके उड़ा देता हूं, उड़ जाओ, आनंद लो जीवन का। ये धर्म है। तोता पालना, उसको बंद करके रखना, ये सब, कुत्ता बिल्ली पालना, ये सब हमारी सनातन प्रकृति के विपरीत है। तो शुक नाम है इनका, व्यास जी के पुत्र हैं शुकदेव। सुख के रूप में भी रहें तो कोई आपत्ति नहीं है, वो तो सर्वरूप हैं। तम सर्वभूत हृदयम मुनिमानतोस्मि। लेकिन शुक का मतलब तोता, जैसे तोते को जितना रटा देता है व्यक्ति, तोता उतना ही बोलता है, उससे ज्यादा नहीं बोलता। तोता को किसी ने रटा दिया राम राम करो तो वो राम राम करता है, उससे कहो राम राम कहो तो वो भी कहता राम राम कहो, यही ना कहता है। जितना उसे रटाओ उतना ही कहता है, नया कुछ नहीं मिला था। उसी तरह व्यास जी ने अपने पुत्र शुकदेव को जितना ज्ञान दिया, उसी ज्ञान को शुकदेव जी ने राजा परीक्षित को दिया। उसमें कुछ मिलाने की कोशिश नहीं, कोई अपना मौलिक ज्ञान उसमें उन्होंने नहीं मिलाया। आज मौलिक ज्ञान की बड़ी चर्चा होती है, बड़े बड़े लेखक और कवि कहते हैं ये हमारा मौलिक चिंतन है। उनकी पुस्तकों के प्राक कथन में, भूमिका में, पुरोवाक में लिखा रहता है ये लेखक का मौलिक चिंतन है। बोले मौलिक चिंतन तुम अपने पास रखो, हमारे यहां मौलिक चिंतन का कोई मूल्य ही नहीं है। मौलिक चिंतन हमारे यहां किसी ने किया ही नहीं, सबने पारंपरिक चिंतन किया। वेद व्यास ने मौलिक चिंतन नहीं किया। वेद व्यास को जो चिंतन नारद जी ने दिया उस चिंतन को आगे बढ़ाया, उनका मौलिक चिंतन नहीं। नारद जी ने जिस चिंतन को वेद व्यास को सुनाया वो नारद जी का मौलिक नहीं था, ब्रह्मा जी ने उनको जो बताया था वो था। मौलिक चिंतन तुम्हारा दो कौड़ी का होता है, रखे रहो अपना मौलिक चिंतन। परंपरा से प्राप्त जो ज्ञान है उसी ज्ञान का भारत में सदा से समादर होता चला आया।
मीमांसा में एक सूत्र है, तत्तु असांप्रदायिकम। कहीं पर किसी प्रकरण में किसी वाक्य का एक अर्थ जो पहले से चला आया था, उस अर्थ से अलग एक अर्थ किसी व्यक्ति ने किया तो सूत्रकार कहते हैं ठीक है, ये अर्थ जो तुम कर रहे हो ये अर्थ हो सकता है, लेकिन ये अर्थ असांप्रदायिक है। असांप्रदायिक माने परंपराया प्राप्त अर्थ नहीं है, इसलिए इसका मूल्य नहीं। हमारे यहां तो संप्रदाय का मूल्य होता है, इसीलिए हमारे यहां हर ज्ञान का संप्रदाय है। वैष्णव का संप्रदाय अलग है, शैव का संप्रदाय अलग है, शाक्त का संप्रदाय अलग है, और उन तत्तत् संप्रदायों में जो ज्ञान की अविरल धारा चल रही है वो अनादिकाल से चल रही है, उसी को हम फॉलो करते हैं। तो परंपरा से प्राप्त ज्ञान जो है वही आदरणीय है। सुखदेव जी को वेदव्यास जी ने पूरी भागवत पढ़ा दी। सुखदेव जी तो परमहंस थे। जन्म लेते ही सुखदेव जी जंगल में चले गए थे। बारह वर्ष तक अपनी मां के गर्भ में ही रहे, बाहर ही नहीं आ रहे थे। व्यास जी ने कहा बेटा बाहर आओ, बारह वर्ष हो गए, तुम्हारी मां तुमको ढो रही है। सुखदेव जी ने कहा बाहर आएंगे तो भगवान की माया मुझे पकड़ लेगी। व्यास जी ने कहा जब तुमको इतना ज्ञान है तो ये माया कुछ नहीं कर सकती, तुम आओ। सुखदेव जी ने कहा विश्वास नहीं, ये जिसकी माया है उसको बुलाओ, पहले वो आकर के हमको सांत्वना दे, हमको आश्वस्त करे, तब हम आवे। भगवान को बुलाया व्यास जी ने। भगवान ने कहा सुखदेव तुम मेरे ही स्वरूप हो और मेरी माया का तुम्हारे ऊपर कोई असर नहीं होगा। तब सुखदेव जी अपने मां के गर्भ से बाहर आए और आते ही जंगल की ओर चल पड़े, रुके नहीं। बोले कहीं ये ममता और मोह आ गया जीवन में तब तो फिर मेरी साधना नहीं हो पाएगी। चल पड़े जंगल की ओर। वेदव्यास जी पीछे पीछे दौड़ते रहे, बेटा रुक जाओ रुक जाओ। यम प्रव्रजंतमनुपेतमपेत कृत्यम द्वैपायनो विरह कातर आजुहाव पुत्रेति तन्मयतया तरवोभिनेदुस्तम सर्वभूत हृदयम मुनिमानतोस्मि। वेदव्यास जी पीछे पीछे दौड़ते रहे, बेटा रुक जाओ रुक जाओ, पुत्रेति तन्मयतया। लेकिन सुखदेव जी रुके नहीं, गए जंगल में और जाकर के एक वृक्ष के नीचे बैठ गए और समाधि लगा ली। जब समाधि लगा ली तो वेदव्यास जी महाराज पुकारते रहे पुकारते रहे, लेकिन सुखदेव जी तो समाधि में चले गए, नहीं आए।
व्यास जी लौट करके जब आ रहे थे तो रास्ते में एक सरोवर पड़ा। उस सरोवर में कुछ स्त्रियां स्नान कर रही थी। जाते समय भी वो स्नान कर रही थी और सुखदेव जी जब वहां से चले गए तो स्त्रियां सुखदेव जी को देख करके मुस्कुरा रही थी, उनको प्रणाम कर रही थी। पीछे से वेदव्यास जी आ रहे थे अपने पुत्र को बुलाते हुए, बेटा रुक जाओ रुक जाओ। जब वेदव्यास जी आए तो वो स्त्रियां फटाफट अपने वस्त्रों को धारण करने लगी और लज्जित हो गई। व्यास जी कुछ नहीं बोले, लेकिन जब उधर से लौट करके आ रहे थे व्यास जी, तब उन स्त्रियों से कहा, एक बात बताओ। बोले क्या? बोले मेरा जवान बेटा बारह साल का, नंग धिड़ंग, कोई कपड़ा भी नहीं पहना था, दिगंबर था, इसी रास्ते से चला गया और उसे देख करके तुम्हें लज्जा नहीं हुई, और मुझ बूढ़े को देखकर जिसके शरीर गलित हो गए, केश पलित हो गए, ऐसे व्यक्ति को देख करके तुमने लज्जा किया, क्या कारण था? तो उन स्त्रियों ने कहा, व्यास जी तद्वीक्ष पृच्छति मुनौ। मुनि व्यास ने पूछा तो उन स्त्रियों ने कहा कि व्यास जी, आपके पुत्र जो सुखदेव हैं वो परमहंस हैं, उनकी दृष्टि में स्त्री पुरुष का भेद भी नहीं, उनको पता ही नहीं है कि स्त्री किसे कहते हैं, पुरुष किसे कहते हैं। लेकिन आपके अंदर तो स्त्री पुरुष के भेद का ज्ञान है, इसलिए आपसे लज्जा करना अनिवार्य है, लेकिन उनसे कोई लज्जा की आवश्यकता नहीं थी। ऐसे परम ज्ञानी सुखदेव जी महाराज समाधि में बैठ गए। व्यास जी लौट करके चले आए। और इधर व्यास जी ने जब पुराण की रचना की, महाभागवत की, तब व्यास जी ने विचार किया कि ये पुराण मैं अपने पुत्र सुखदेव को पढ़ा दूं, वो परमहंस इसका अधिकारी है। और वेदव्यास जी ने भागवत के दो चार श्लोक अपने शिष्यों को याद कराया और कहा, जाओ जहां पर सुखदेव समाधि में बैठे हैं वहीं पर भागवत के इन श्लोकों का पाठ करना। ब्रह्मचारी पहुंचे, एक श्लोक पढ़ा। क्या श्लोक पढ़ा? अहो बकीयम स्तन कालकूटम जिघांसयापाय यदप्य साध्वी लेभे गतिम धात्रच्युताम ततोन्यम कम वा दयालुम शरणम व्रजेम। इस श्लोक का भाव है जब भगवान छह दिन के थे, कन्हैया कृष्ण पूतना का दूध पीते पीते पूतना के प्राण को भी पी लिया। कथा मालूम है आपको। पूतना मर गई और उस पूतना को भगवान ने वैकुंठ दे दिया। उस पूतना को माता की गति प्रदान की। इस कथा का स्मरण करके वेदव्यास जी कहते हैं, अहो बकीयम स्तनकालकूटम। कितने आश्चर्य की बात है, बकासुर की बहन बकी पूतना अपने स्तन में कालकूट विष लगाकर भगवान को मारने आई। जिघांसया, प्रेम से नहीं आई थी, दूध पिलाने नहीं आई थी, वो तो मारने आई थी, जिघांसा से आई थी और बहुत अच्छी नहीं थी। जिघांसया प्याय यदप्य साध्वी, असाध्वी थी, साध्वी नहीं थी, दुष्टा थी, गुंडा टाइप की थी, महिला गुंडा जिसको कहा जाए आज की भाषा में, तो इस प्रकार की थी। लेकिन भगवान ने उसको भी परमगति प्रदान कर दिया। लेभे गतिम धातृचिताम ततोन्यम कमवा दयालुम शरणम ब्रजेम। ऐसे दयालु भगवान को छोड़ करके हम किसकी शरण में जाएं? खुद से यह प्रश्न है, कहां जाएं? ऐसा दयालु कौन मिलेगा? एक श्लोक में कृष्ण की इस लीला को सुनकर सुखदेव जी की समाधि छूट गई। आंखें खोल दी टक से, अरे उस परमात्मा का ये वैभव है, वो इतना कृपालु और इतना दयालु है। मैं तो आज तक यही जानता था कि वो परमात्मा निर्गुण निराकार निर्विकार है, उसमें कोई गुण ही नहीं, वो तो निर्गुण है। लेकिन उसके अंदर दया और करुणा जैसे दिव्य गुण भी है, और उन गुणों का परिणाम असाध्वी पूतना का उद्धार। ये सब सुन करके सुखदेव जी का ध्यान समाधि से हट गया और बड़े मगन हुए। उन्होंने कहा और सुनाओ, उस परमात्मा के दिव्य गुणों का वर्णन करो। जब उसके गुण इतने दिव्य हैं, करुणा दया कृपा, तो उसका स्वरूप कितना सुंदर होगा। क्योंकि अभी तक तो सुखदेव जी समाधि में निराकार ब्रह्म, चिन्मय ब्रह्म, ज्ञान मात्र ब्रह्म का चिंतन कर रहे थे समाधि में। तब शिष्यों ने एक श्लोक और सुना दिया। क्या सुनाया? बोले भगवान के उस मनोहर रूप का वर्णन। किस समय की झांकी? बोले जब भगवान श्री कृष्ण गायों को चराने के लिए गायों के पीछे पीछे चलते हुए वृंदावन में प्रवेश कर रहे। क्या स्वरूप है? बोले प्रातःकाल की वेला है, कलेऊ करके सवेरे सवेरे सूर्योदय के तुरंत बाद, अभी ज्यादा धूप नहीं हुई है, ठंडे ठंडे में कलेऊ करके ठाकुर गायों को चराने के लिए अपने घर से निकल रहे हैं। एक दो गायें नहीं हैं, हजारों की संख्या में गायें हैं।
और भगवान के जितने सखा हैं वो पहले से ही तैयार होकर के नंद बाबा के द्वार पर खड़े हैं, कन्हैया की प्रतीक्षा कर रहे हैं, कन्हैया चले तो हम भी चलें अपनी गायों को लेकर। केवल कृष्ण की गायें कई हजार संख्या में, और फिर उन सखाओं की गायें लाखों की संख्या में गायें, और वे सखा और भगवान कृष्ण जब अपने नंद भवन से निकलते हैं तो क्या झांकी है उनकी महाराज। बरहा पीडम नटवर बपु कर्णयो कर्णिकारम बिभ्रद्वासक कनक कपिशम वैजयंतीं च मालाम रंधान वेणोरधर सुधया पूरयन् गोपवृंदैः वृंदारण्यं स्वपदरमणं प्राविशद्गीतकीर्तिः। मोर के पंख का भगवान ने मुकुट धारण कर रखा है। बरहा पीडम, वृंदावन के जो ठाकुर हैं बड़े सहज हैं। ये तो उनको आज लोग सोना और हीरे का मुकुट पहना दें, लेकिन वृंदावन के कन्हैया कृष्ण तो ब्रज में मोरई मुकुट धारण करते। उनका श्रृंगार कोई बहुत महंगा नहीं है। हाँ, क्या किया बोले कन्हैया ने एक कपड़ा लिया और उसी की पगड़ी बांध ली, और उसी पगड़ी में एक मोर पंख ऐसे टिका दिया, बस हो गया मुकुट। बरहा पीडम नटवर बपुः, सहज श्रृंगार है। कर्णयो कर्णिकारम, कानों में कुंडल, और किस चीज का कुंडल? सोने का, हीरे का? बोले नहीं। कर्णयो कर्णिकारम, कनेर पुष्प का कुंडल। कनेर पुष्प होता है ना पीले रंग का, लंबा लंबा ऐसे, उसकी डंडी ऐसे थोड़ी टेढ़ी होती, देवी को चढ़ता है वो फूल, विशेष करके पीताम्बरा भगवती को। उस फूल का जो डंठल होती है वो ऐसी टेढ़ी रहती है। कन्हैया क्या करते बोले एक फूल इधर से लिया, एक फूल इधर से लिया, उसकी डंठल को कान में ऐसे टिकाया, इधर टिकाया, दो कुंडल बन गए महाराज। कर्णयोः कर्णिकारम, ये श्रृंगार है गोविंद का, ब्रज ब्रज के ठाकुर का। कर्णयोः कर्णिकारम बिभ्रत बासक कनक कपिशम, और भगवान का पीताम्बर कैसा है? बोले सोने के समान चमकता हुआ पीताम्बर सिल्क का, बढ़िया, कनक कपिशम। और गले में माला हीरे की सोने की? बोले नहीं, वैजयंतीम च मालाम, वैजयंती की माला।
वैजयंती पुष्प की माला, वैजयंती के बीज की माला, यही ठाकुर की माला है। वैजयंतीम च मालाम रंधान वेणोरधर सुधया पूरयन गोपवृंदैः। और अपने अधरों पर वंशी को रखकर भगवान धीरे धीरे मधुर मधुर स्वर लहरी प्रकट कर रहे हैं और गायों के पीछे पीछे चल रहे हैं। सखा भगवान को घेरे हुए हैं, गायें आगे आगे चल रही हैं, गायों के चरण से जो धूल उड़ रही है वो गोविंद के ऊपर पड़ रही है। और इस प्रकार सुंदर मधुर वेणुरव वेणु निनाद करते हुए भगवान वृंदावन के सघन वन में गोचारण के लिए प्रवेश कर रहे हैं। वृंदारण्यम स्वपद रमणम, स्वपद रमणम, नंगे पांव। हाँ, कन्हैया वृंदावन में जूता चप्पल नहीं पहनते, खड़ाऊ पादुका धारण नहीं करते, नंगे ही पांव घूमते। इसीलिए वेदव्यास जी कहते हैं स्वपद रमणम, अपने चरणों से वृंदावन में नंगे पांव भगवान विचरण करते हैं। बोले नंद बाबा इतने असमर्थ थे कि अपने बेटे को एक जूता और एक पादुका भी नहीं दिला सके। बोले असमर्थ नहीं थे, नंद बाबा तो नंद बाबा है, परंतु कन्हैया कृष्ण का सिद्धांत है ये गौएं मेरी आराध्या हैं। कृष्ण जो हैं वो गोपाल हैं, गायों की सेवा करते हैं, और जब स्वामी पादुका धारण न करे तो सेवक को भी धारण करने का अधिकार नहीं होता। भगवान कृष्ण ने सोचा ये गायें तो जूता चप्पल नहीं पहनती तो मैं कैसे पहन सकता हूं, मैं तो इनका सेवक हूं। इसलिए नंगे पांव ठाकुर वृंदावन में घूमते हैं। वृंदारण्यम स्वपद रमणम प्राविशत गीत कीर्ति। इस झांकी का जब वर्णन किया तो शुकदेव जी महाराज की आंखों से अश्रुपात होने लगा। भगवान के इस मनोहर स्वरूप का चिंतन करके शुकदेव जी भाव विभोर हो गए। बोले और सुनाओ, और सुनाओ। व्यास जी के शिष्यों ने कहा और हमको नहीं मालूम है, हमारे गुरुजी ने हमको इतना ही बताया था, और सुनना है तो हमारे साथ चलो। सुखदेव जी ने कहा चलो। समाधि छोड़ करके सुखदेव जी चले आए और आकर के अपने पिता के चरणों में प्रणाम किया और बैठ गए और कहा पिताजी मुझे भागवत सुनाओ। पिताजी ने अपने पुत्र सुखदेव को ऊपर से नीचे तक देखा, ये यही मेरा बेटा है जिसको मैं बुला रहा था और ये मेरी बात नहीं सुना, चला गया। रोकने की रोकने का प्रयास किया, ये नहीं रुका, लेकिन आज ये स्वयं चल करके आ गया।
क्यों चल करके आ गया? व्यास जी को अपने कृत्य पर गर्व नहीं हुआ कि जिसको मैं बुला रहा था वो नहीं आया, लेकिन आज तो आ गया, स्वयं आया चलकर। इस बात को सोच करके व्यास जी ने अपनी छाती चौड़ी नहीं की, अपितु व्यास जी की आंखों में अश्रु आ गए। धन्य है ये गोविंद की कथा कि इस गोविंद की कथा ने मेरे पुत्र को मेरे पास बुला दिया। इस कथा के लिए शुकदेव आए, अपने बाप से मिलने नहीं आए। इस कथा ने उनको यहां ला करके पहुंचाया। ये कथा बिछड़े हुए प्रेमियों को मिला देती है, भक्त को भगवान से मिला देती है। ये कथा एक बिछड़े हुए पुत्र को अपने पिता से मिला देती है। यही राम कथा में भी हुआ। कुश और लव नैमिषारण्य में जब इस कथा को गाने लगे तो इस कथा को सुनकर के राम जी आ गए और राम जी ने बैठ करके पूरी रामायण लवकुश के मुखारविंद से सुनी और उन लवकुश को अपने पिता की प्राप्ति हो गई, पिता को अपने पुत्र की प्राप्ति हो गई। ये कथा तो बड़ी विलक्षण है महाराज। ये कथा सारे शास्त्रों का सार है और भगवान की कथा में जो डूब गया वो संसार सागर से तर जाता है। संसार सागर में डूबने से अगर बचना है तो भगवान की कथा में डूब जाओ। अगर इसमें नहीं डूबे तो संसार में तुम डूबोगे, पक्की बात है। और संसार में डूबने से बचना है तो भगवान की कथा के भाव में डूब जाओ। ये डुबोने वाली कथा है। बंधुओं, श्री शुकदेव भगवान आकर के पिता के चरणों में बैठ गए और पिताजी से संपूर्ण भागवत को शुकदेव जी ने सुना और सुन करके इसे ग्रहण कर लिया। यहां पर शौनक जी ने सूत जी से प्रश्न किया है कि शुकदेव जी तो कस्य वा बृहती मेताम आत्मा रामो समभ्यसत। शुकदेव जी तो आत्मा राम थे और ऐसे शुकदेव जी ने इतनी बड़ी संहिता का अठारह हजार श्लोकों को पढ़ने का और इसे याद करने का इतना बड़ा पुरुषार्थ क्यों किया? तो सूत जी कहते हैं, हे शौनक, आत्मा रामश्च मुनयो निरग्रंथा अप्युरुक्रमे कुर्वन्त्यहैतुकीं भक्तिं इत्थं भूत गुणो हरिः।
शौनक जी के प्रश्न का उत्तर देते हुए सूत जी कहते हैं, आत्मा रामश्च मुनयो, जो आत्मा राम मुनि है, परम निष्काम है, निर्ग्रंथाः, जिनके जीवन में कोई ग्रंथ नहीं है। ग्रंथ माने गांठ। सुखदेव जी के जीवन में कोई गांठ नहीं है। हाँ, सुखदेव जी के जीवन में कोई गांठ नहीं है। जन्म लेते ही हमारे जीवन में गांठें आ जाती हैं। जैसे बच्चे का जन्म होता है तो पहले उसकी नाभि के नाल को काट करके उसी को बांध दिया जाता, एक गांठ। बारह दिन का हुआ तब बोले उसके कमर में काले रंग का धागा पहना दिया, उसमें भी गांठ लगा दी, दूसरी गांठ। फिर कपड़ा पहनाया, बोले उस कपड़े में गांठ। और बड़ा हुआ तब बोले उसका मुंडन करके चोटी छोड़ दी, बोले अब चोटी में गांठ लगाओ, चोटी में गांठ। फिर और बड़ा हुआ, बोले अब यज्ञोपवीत संस्कार होगा तो यज्ञोपवीत में ब्रह्मा विष्णु महेश की गांठ। इसके बाद बोले अब तुम्हारा विवाह होगा और पत्नी के साथ तुमको बांधा जाएगा, फिर उसमें भी गांठ। ग्रंथबंधन होता है ना, गांठ। गांठ पे गांठ लगती रही पूरे जीवन भर, और एक के बाद एक ग्रंथि में हम बंधते ही रहे जीवन भर। ये तो समझाने के लिए कहा जाता है, इसके अलावा कितनी ग्रंथियां हैं जीवन में, और उन ग्रंथियों में हम गुथे हुए हैं, बंधे हुए हैं, निकल नहीं पाते। सूत जी कहते हैं, हे मुनियों, जिसके जीवन में कोई ग्रंथि नहीं, ऐसे कौन? बोले सुखदेव जी, जिन्होंने कपड़ा भी नहीं अपने जीवन में धारण किया, दिगंबर ही रहते थे, लेकिन उन्होंने भी इस ग्रंथ का आश्रय लिया। ये भी ग्रंथ है। ग्रंथ का मतलब गांठ, ये भी तो ग्रंथ है, भागवत ग्रंथ। बोले ये ऐसा ग्रंथ है जो दुनिया की सारी ग्रंथियों को खोल देने वाला ग्रंथ। इस ग्रंथ को जीवन में अपनाया तो सारी गांठ खुल जाएगी, और इस ग्रंथ को नहीं अपनाया तो गांठ पे गांठ लगती चली जाएगी और उलझते चले जाएंगे। ये तो सुलझाने वाली है महाराज। और सुखदेव जी ने सुना, और समय आने पर सुखदेव जी ने यह कथा राजा परीक्षित को सुनाई।